Dear students, Language Development पर बहुत से फैक्टर असरअंदाज होते हैं। ये इंटरनल भी हो सकते हैं और एक्सटर्नल भी हो सकते हैं। uh, इस यूनिट में या इस मॉड्यूल में हम इंटरनल फैक्टर्स के हवाले से बात करेंगे। There are many general factors that influence the language development. इनकी तफसील कुछ यूँ है। नंबर वन, इसमें एज है, फिर एप्टीट्यूड है, नेक्स्ट इंटेलिजेंस है, एटीट्यूड्स है और मोटिवेशन और पर्सनैलिटी। अब हम इनको डिटेल के साथ देखते हैं। The age, as के साथ साथ एज का बहुत गहरा इम्पैक्ट होता है स्टूडेंट्स की लर्निंग के साथ, स्टूडेंट की लैंग्वेज एक्विजिशन के साथ एक डायरेक्ट लिंक है। जो जो बच्चा एज गेन करता है उसकी लैंग्वेज में रिफाइनमेंट होती रहती है, वो लैंग्वेज उसकी डेवलप होती रहती है, वो लैंग्वेज एक्वायर करता रहता है। मसलन वो आगाज़ में सिर्फ साउंड सुनता है, चूँकि ह्यूमन लैंग्वेज साउंड से स्टार्ट करके फिर वर्ड्स और उस तरह करती है, तो वो जो पहले इब्तदाई मंथ्स होते हैं उसके, मतलब दस बारह जो मंथ होते हैं उनमें वो साउंड से फिर वर्ड्स बनाने की कोशिश करता है और फिर आ, उसके बाद वो आगे वर्ड्स से फिर सेंटेंसेस की तरफ जाता है, फिर वन वर्ड सेंटेंस या टू वर्ड सेंटेंसेस और थ्री वर्ड सेंटेंसेस, ये एज के साथ साथ होता है। अच्छा, बच्चों की एज का भी टीचिंग के साथ भी बड़ा गहरा ताल्लुक है कि टीचर जो अपने टीचिंग डिसीजन करता है वो भी एज के मुताबिक करते हैं। वो ये डिसाइड करता है कि किस वक्त कौन सा क्या चीज़ बच्चों को पढ़ानी है और किस स्ट्रेटजी से पढ़ानी है। तो एज में चूँकि हम जो इसमें इजी टू डिफ़िकल्ट की तरफ जाते हैं, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स की तरफ जाते हैं, कंक्रीट टू अनकंक्रीट की तरफ जाते हैं, जो जो और इसका एज के साथ बराह रास्त ताल्लुक़ है। और बच्चे जो जो ओल्डर बड़े होते जाते हैं वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस और कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज सीखते जाते हैं। नेक्स्ट, एप्टीट्यूड। एप्टीट्यूड को हम अगर उर्दू में से कहें तो रुझान कहते हैं। ये एक इननेट या इनबिल्ट कैपेसिटी है या कैपेबिलिटी है जो ह्यूमन बीइंग्स में पाई जाती है। और लैंग्वेज एप्टीट्यूड जो है ये स्पीकर्स को डिफरेंट लैंग्वेज सीखने में मुआवन होता है। जो बच्चों का लैंग्वेज सीखने के हवाले से जो उनका एप्टीट्यूड उनका जिस तरफ जिस लैंग्वेज के साथ या जिस तरफ होता है वो उस लैंग्वेज को फास्टली और बड़े उसको मतलब सीखते हैं और उसको की अंडरस्टैंडिंग उनमें जल्द होती है। और ये ख़ास तौर पर जो जो ये भी एक फ़िलासफ़ी है कि जो स्मॉल या यंगर चिल्ड्रन होते हैं उनमें लैंग्वेज को फास्टली लर्न करने का ज़्यादा एप्टीट्यूड होता है। आ, मुझे एक एक्सपीरियंस भी हुआ, मैं पोस्ट डॉक के लिए जब यूके था तो मेरी एक कुलीग का बच्चा था चार पाँच साल का, तो वो स्कूल गोइंग था और वहाँ उसने वो लैंग्वेज इसने इतनी जल्दी से वो इंग्लिश लैंग्वेज उसने इम्प्रूव की और इसका एक्सेंट और प्रोनाउंसिएशन इतना शानदार था कि गुमान होता था कि ये शायद कोई नेटिव स्पीकर है। फिर मोटिवेशन है। मोटिवेशन क्या है? ये एक अर्ज है। Motivation is derived from the word motive. Motive से ये डिराइव होती है और which denotes person's needs, requirements, urge. तो मोटिवेशन जिस तरह होगी, ये भी किसी भी जो चाइल्ड है उसको अगर मोटिवेशन होगी। अब मोटिवेशन टू टाइप्स है, इंट्रिंसिक मोटिवेशन और एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन। इंट्रिंसिक मोटिवेशन ये इंटरनल होती है और इंटरनल इंट्रिंसिक मोटिवेशन में कोई रिवार्ड नहीं होता, वो बल्कि वो जो चाइल्ड वो सीखता है या वर्ड या जो लैंग्वेज उसकी वो डेवलप होती है वही उसका रिवार्ड है। लेकिन एक्सटर्नल जो है वो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन में उसमें एनवायरनमेंट से, पेरेंट्स से, वहाँ से उसको मोटिवेशन मिलती है। तो मोटिवेशन लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से एक बहुत बड़ा फैक्टर है और वो उससे ये यानी अगर चाइल्ड मोटिवेटेड है और इंट्रिंसिकली और एक्सट्रिंसिकली तो वो लैंग्वेज को बहुत तेज़ी से बढ़ी, तो ये एक बहुत एक अच्छा फैक्टर है जो लैंग्वेज को लर्न करने में बहुत अहम रोल अदा करता है। फिर इंटेलिजेंस। अब इंटेलिजेंस का भी ताल्लुक, इंटेलिजेंस क्या है? ये एक चीज़ों को अंडरस्टैंड करने की, कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को अंडरस्टैंड करने की, चीज़ों को रिपीट करने की, मैथमेटिक्स या दूसरी जो कम्पिटेंसीज है उनकी अचीवमेंट की, ये एक इनबॉर्न कैपेसिटी है जो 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 बच्चों में पाई जाती है। अब इंटेलिजेंस जो है वालिदैन की तरफ से, पर्टिकुलरली वालदा की तरफ से बच्चों को शिफ्ट होती है। तो बच्चे जो इंटेलिजेंस जिनमें लेवल हो ज़्यादा होगा, मसलन जो फ़तीन बच्चे होंगे, फिर ज़हीन बच्चे होंगे, फिर मॉडरेट होंगे, फिर उस तो उसी तरह वो उनकी लैंग्वेज जो डेवलपमेंट होगी और उनकी Language Development के हवाले से जो इंटेलिजेंस का भी बड़ा गहरा रोल है। अगर उनकी इंटेलिजेंस ज़्यादा होगी तो वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस को, कॉम्प्लेक्स वर्ड्स को ज़्यादा ईजीली वो रिपीट कर सकते हैं, वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं, उसको लर्न कर सकते हैं। तो इंटेलिजेंस का भी ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है और ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से।
एटीट्यूड, रवैया, रुझा रुझान से ज़्यादा ये रवैया। The way you think and feel about someone or something, कि यानी किसी चीज़ के बारे में आप जैसे सोचते हैं और फील करते हैं। तो अगर आपका एटीट्यूड किसी की तरफ सीरियस है या आप आपका एटीट्यूड पॉजिटिव है तो आप वो काम अच्छे तरीके से करेंगे। इसी तरह लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से बच्चों का अगर एटीट्यूड पॉजिटिव है और बच्चों वो उस लैंग्वेज को लर्न करने में वो अपना एटीट्यूड शो करेंगे और उनका बहुत अच्छा एटीट्यूड है, लिथार्जिक ना हो और वो ख़राब एटीट्यूड ना हो, तो वो लैंग्वेज लर्निंग उनकी फास्ट होगी। और इसमें आप रूरल अर्बन बच्चों को देखेंगे तो थोड़ा फ़र्क होगा। और फिर इन्वायरमेंट की बात है तो एटीट्यूड उनका यानी इसका बहुत गहरा ताल्लुक है लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से और ये एक बहुत अहम फैक्टर है जो लैंग्वेज लर्निंग पर असरअंदाज होता है। डिफरेंट लर्निंग स्टाइल्स हैं, तो different methods of learning or understanding new information. अब ये जहन में रखें कि एसोसिएटिव थ्योरी ये कहती है कि आप जो के माइंड में जो पहले से इंफॉर्मेशन मौजूद है उससे रेलेवेंट इंफॉर्मेशन अगर आपको दोबारा मिलती है तो आप आसानी से उसको सीख लेते हैं और उसको आपका जो माइंड है उसको आ, उसको सीखता। अच्छा, तो लर्निंग स्टाइल डिफरेंट लोगों में, डिफरेंट बच्चों में डिफरेंट होते हैं। कुछ लोग क्रैम वर्क से लर्न करते हैं, कुछ बच्चे जो हैं वो वो अगर इंडिपेंडेंट लर्नर हैं तो वो वो चीज़ों को अंडरस्टैंड करके करेंगे और वो क्रैम वर्क या रटा नहीं लगाएंगे, बल्कि चीज़ों को इस तरह उनका लर्निंग स्टाइल है। तो express and mem remembers information, तो अब ये जो चीज़ें हैं ना, एक्सप्रेस करना चीज़ों को, रिमेंबर करना, रिपीट करना, तो इससे ये है कि ये एक ये लर्निंग स्टाइल्स हैं आप जिसकी मदद से आप लैंग्वेज सीख सकते हैं और लैंग्वेज को ये लैंग्वेज लर्निंग में इसका भी, और इसको कॉग्निटिव स्टाइल्स भी कहते हैं कि अगर आपका अंडरस्टैंडिंग का लेवल अच्छा है और आपका माइंड अच्छे तरीके से चीज़ों को अंडरस्टैंड कर रहा है, कॉन्सेप्ट्स को, आइडियाज़ को, तो वो लर्निंग आपकी बेटर होगी। Personality, personality refers to the enduring characteristics. Personality traits होते हैं। ये पर्सनैलिटी uh, जो है ये uh, हर चाइल्ड uh, की पर्सनैलिटी डिफरेंट होगी, जो उसके करैक्टरिस्टिक्स और ट्रेट्स डिफरेंट होंगे और वो जो बिहेवियर्स भी हैं वो उसके यूनिक्स होते हैं और उस उसमें जो एडजस्टमेंट्स होती है वो भी कुछ कुछ बच्चे या कुछ पर्सनैलिटीज़ के जो चिल्ड्रन हैं वो अपने एनवायरनमेंट के साथ बहुत जल्द एडजस्ट हो जाते हैं और वो लर्निंग उनकी फिर पेस स्पीड स्पीड उनकी बढ़ जाती है। और कुछ चाइल्ड जो है वो उनकी पर्सनैलिटी में वो चीज़ें नहीं होती, वो अपने माहौल के साथ, अपनी चीज़ों के साथ वो एडजस्ट नहीं हो पाते, उनको एडजस्टिंग में डिले होती है एडजस्टमेंट, तो इससे फिर उनकी लैंग्वेज लर्निंग में भी डिफरेंस होगा और उनकी स्पीड स्लो होगी या लैंग्वेज लर्निंग के प्रॉब्लम भी होंगे उनको। और फिर ये जो पर्सनैलिटीज़ में ये अपनी इंटरेस्ट्स हैं, डिराइव्स हैं और वैल्यूज़ हैं, तो ये सब चीज़ें हैं। तो ये थे कुछ फैक्टर जो इंटरनल फैक्टर्स थे और जो पर्सनल फैक्टर्स थे जिनका लैंग्वेज के लर्निंग के साथ उनका बहुत गहरा रिलेशनशिप है और वो उनसे बहुत ज़्यादा उनका उससे लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से उन पर काफ़ी इम्पैक्ट है।